हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनुजा और आपका स्वागत करती हूं एक बहुत ही खास शो में जिसका नाम है love with astrology. दोस्तों, जब दो दिल प्यार करते हैं, दो दिल एक दूसरे से जुड़ जाते हैं तो उनकी धड़कनें भी एक हो जाती हैं। बिना कहे ही, बिना कुछ बोले ही सामने वाला आपके मन की बात समझने लगता है और ये सब महसूस करके आपको बहुत ही अच्छी फीलिंग होती है। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि आपके मन की बात, आपके दिल की बात आपका पार्टनर नहीं समझ पाया और ये जो इमोशनल इंडिफरेंस होता है ना, ये आपको बहुत खटकता है। मन में एक खंजर की तरह लगता है कि ये कैसे चूक हो गई, ऐसे कैसे हो गया। लेकिन हमारे पास है एस्ट्रोलॉजी का साथ, तो अब देखना ये है कि क्या एस्ट्रोलॉजी ऐसे अनस्टेबल relationship को स्टेबलाइज करने में हमारी मदद कर सकती है। ये जानेंगे हम through our famous love analyst and relationship expert Acharya Satish ji. चलिए उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार आचार्य जी, love with astrology में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद आपका।
दोस्तों, अगर आपको भी अपनी love life डगमगाती हुई दिख रही है और सही पटरी पर आप लाने की उसको कोशिश कर रहे हैं तो बिना देर करे बस फोन उठाइए और इन नंबर्स पे फोन कीजिए जो आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। आचार्य जी, आज हम बात कर रहे हैं misunderstandings and you know expectations के बारे में। तो मुझे ये बताइए कि जब दो लोग जो रिलेशन में होते हैं, जो प्यार में होते हैं, ये बड़ी आम बात है, बड़ी स्वाभाविक सी बात है कि दोनों का नेचर एक तो होगा नहीं, तो दोनों की एक्सपेक्टेशंस और फीलिंग्स भी एक नहीं होंगी और उनमें मतभेद होना ऑब्वियस है। तो इसका कारण क्या है? क्या स्टार्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं? क्या वो उसको ठीक कर सकते हैं या कोई और ही बात है?
देखिए, प्रेम ही एक ऐसा घाट है जहां पर भेड़ और बकरी एक साथ पानी पीते हैं। संभावना और संवेदना ये दो अलग-अलग चीजें हैं। संवेदित व्यक्ति संभावित चीजों को करना चाहता है। दो अलग-अलग लोग ही तो एक हों, इसी का नाम तो प्रेम है। शुक्र ये ऐसा प्रिय ग्रह है, अगर वास्तविकता में देखने जाएं तो बृहस्पति और शुक्राचार्य दोनों बहुत विद्वान लोग हैं। सिर्फ छोटा सा अंतर है कि बृहस्पति देवताओं के गुरु हैं और शुक्राचार्य राक्षसों के गुरु हैं। जानकारी और नॉलेज के मामले में शुक्राचार्य ज्यादा श्रेष्ठ है और कलयुग में उनका अपना अलग प्रभाव है। इसलिए शुक्र जो दे सकता है, महामृत्युंजय मंत्र सिर्फ लोगों लोगों को एक तरह से थोड़ा सा स्वास्थ्य में बेनिफिट कराता है, पर शुक्राचार्य जी द्वारा बनाया हुआ मंत्र जिसका नाम है मृत संजीवनी, जो मरे हुए व्यक्ति को भी जीवित कर सकता है, वो क्षमता है इनके अंदर। तो शुक्र से आपको संपूर्णता मिलती है, प्रेम, आनंद, उद्गार, जो एक बेहतर सुकून है, वो एहसास मिलता है आपको।
क्या बात है आचार्य जी, आपके इसी टिप्पणी को हम आगे और एनालाइज करेंगे, लेकिन उसके पहले आप इजाज़त दें अगर तो एक कॉलर से बात करते हैं।
जी एकदम स्वागत है।
हेलो,
हाँ hello.
welcome to love with astrology. आपका नाम?
मालती शर्मा।
मालती जी कहाँ से बात कर रही हैं?
मैं रतलाम से बात कर रही हूँ एमपी।
आपका बहुत बहुत स्वागत है, आचार्य जी से बात कीजिए।
हेलो
हाँ जी नम प्रणाम आचार्य नमस्कार।
जी, बहुत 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 आशीर्वाद। कैसी हैं आप?
जी अच्छे हैं हम।
बताइए।
हेलो। हाँ मैं अपने बेटे के लिए पूछना चाहती थी उसकी शादी हुई है।
हम्म।
अभी सब ठीक ठाक नहीं है इसलिए।
डेट ऑफ बर्थ बताइए,
जैसे नौ दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी रात रात में एक बजे
टाइम बताइए। अच्छा, कहाँ जन्म हुआ?
उज्जैन।
कितने साल हो गई शादी को?
ये तीन साल हो गए तीसरा साल चल रहा है।
हम्म, इनकी शादी के पहले भी आपको काफी परेशान होना पड़ा बहुत।
अब हाँ इसका अब क्या है आप देख के बताइए वही हम आपसे पूछना चाह रहे थे जी।
जी, इनका इनका एक्चुअली दाम्पत्य जीवन, इनका जो मैरिटल लाइफ है वो बहुत सुखमय नहीं दिखाई पड़ता।
जी।
इनके ससुराल पक्ष का जो माहौल है वो उनके अनुकूल नहीं दिखाई पड़ता और इनकी बिफोर मैरिज और आफ्टर मैरिज दोनों तरफ तकलीफें दिखाई पड़ती हैं और उसका जो इनके ऊपर कुप्रभाव पड़ रहा है उससे इनका मन, इनका स्वास्थ्य, इनकी आत्मा और इनका विवेक सब पर बहुत गहरा असर पड़ रहा है।
जी। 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 जी।
अभी उपाय नोट कर लीजिए। भगवान शिव की आराधना करें, पार्थिवेश्वर या नर्मदेश्वर की ये निरंतर पूजा करें और यदि इनके पास सामर्थ्य हो तो ये शालिग्राम की मूर्तियां लोगों में बांटें, मैक्सिमम लोगों को बांटें।
अच्छा हाँ। हाँ।
जितना वो पूजा किए जाएंगे उतना ज्यादा इनके लिए बेहतर होगा, उतना इनके लिए सुखमय होगा। मिश्री अपने बेडरूम में रखें और मिश्री का दान करें, मिश्री लोगों को ज्यादा से ज्यादा खिलावें।
जी।
जिन लोगों का विवाह होने वाला है उनके विवाह में कुछ सहयोग करें और गले में गौरी शंकर रुद्राक्ष धारण कर लें।
जी। जी।
इनके जीवन की प्रत्येक चीजें जो भी दिशा खराब हो रही है वो हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगी। नमस्कार
जी। ठीक।
नमस्कार, थैंक यू फॉर कॉलिंग, धन्यवाद।
जी ठीक।
दोस्तों, अगर आपको भी इसी तरह कोई सवाल परेशान कर रहा है जिसका जल्द से जल्द आप भी एक समाधान चाहते हैं, एक रास्ता चाहते हैं, बस फ़ोन उठाइए और इन नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। अगर शो के दौरान आपके आचार्य जी से बात नहीं हो पाती है तो कोई बात नहीं, शो के बाद भी आप इन्हीं नंबर्स पे फ़ोन कर सकते हैं क्योंकि ये लाइन्स ट्वेंटी फोर सेवन ओपन है। आचार्य जी, जैसा कि अभी हम मतभेद की बात कर रहे थे, इसके पहले जो हमारा डिस्कशन चल रहा था और आप बता रहे थे कि ऑब्वियसली दो लोग एक से होते नहीं हैं, तो जब ये विचारों में मतभेद होता है तो झगड़े उत्पन्न होते हैं और क्लेश पैदा होता है, तो इस सिचुएशन में एस्ट्रोलॉजी हमारी किस तरह मदद कर सकती है?
जी। देखिए, क्या करना है, क्यों करना है, कितना करना है और कब करना है, ये चारों के चारों प्लेटफॉर्म, ये चारों के चारों पिलर ज्योतिष कहते हैं।
जी।
क्यों करना है, कहां करना है और कितना करना है। ज्योतिष वास्तविकता में आपको आपके जीवन का दर्शन कराती है।
राइट,
मार्गदर्शन के साथ साथ जीवन निर्माण करने का अगर किसी को श्रेय कंप्लीटली जाता है तो वो ज्योतिष को जाता है। आज भी ज्योतिष अपने आप में प्रकाशवान है।
तो ये आपकी मत, मतलब आपके अपने मंतव्य को, आपके अपने चिंतन को, आपके अपनी सोचने की प्रणाली को और आपके आगामी जीवन को सुलभ बनाने का एक सेतु बनाती है।
जी। जी।
उस सेतु पर बस आपको पूरी श्रद्धावनत होकर के चलने की आवश्यकता है। पूरे विश्वास के आधार पर उस पटल पर चलते रहिए जो दिशा आपको दिखाई और बताई जाए।
दिखाई जा रही है।
विश्वास और भरोसा निरंतरता वाला होना चाहिए। सुख तो मिलेगा ही। जिन खोजा तिन पाइया गहरे पानी पैठ, कौन सी ऐसी वस्तु, कौन सा ऐसा आपका मंतव्य, ऐसी कौन सी आपकी अभिलाषा जो पूर्ण नहीं हो सकती। जी,
बिल्कुल बिल्कुल आचार्य जी, इसी बात पर हम अपने अगले कॉलर से बात करते हैं।
एकदम स्वागत है।
Hello,
Hello,
welcome to love with astrology. आपका नाम?
संजय नानड़िया।
संजय जी, कहाँ से बात कर रहे हैं?
जी, इंदौर से बोल रहा हूँ मैडम।
आपका बहुत बहुत स्वागत है, आचार्य जी से बात करें।
हेलो,
जी सर, प्रणाम सर आपको।
बहुत आशीर्वाद, कैसे हैं आप?
बस बढ़िया सर।
जी बताइए।
ठीक नहीं हूँ सर अभी।
कोई नहीं, परमात्मा चाहता है कि आप ठीक हो जाएं, इसीलिए हम लोग बात कर रहे हैं। बताएं।
हाँ सर, बहुत तकलीफ में हूँ सर मैं, मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा मेरे घर की प्रॉब्लम्स को कुछ। मेरी जब से शादी हुई है उसके बाद से और उसके पहले से भी मतलब, मतलब शुरू से ही, मतलब एक शुरू से मैं पढ़ाई में भी नहीं रह पाया, जब मतलब ट्वेल्थ तक कर पाया, घर की भी प्रॉब्लम रही, कुछ मतलब पितृदोष बताते हैं हमेशा मेरी कुंडली में वगैरह। और फिर शादी के बाद क्या हुआ कि वाइफ को भी कुछ इष्ट का मतलब वो हो गया है, तो मैं करीब चौ-, तेरह चौदह साल से सर परेशान हूँ।
हम्म,
मेरी शादी को चौदह तेरह साल से हो गए हैं और मेरी एक बालिका है।
हम्म। आ, एक बार अपना डेट ऑफ बर्थ बता दें प्लीज,
आ, सर उनतीस फरवरी उन्नीस सौ छिहत्तर,
टाइम बता दीजिए,
सर चार बजे का है।
कहाँ जन्म हुआ?
आ, मनावर, मध्य प्रदेश, धार, धार जिले में।
देखो, एक तो अपनी आ, मति को सुमति में बदलने की कोशिश करें। ये भ्रम अपने दिमाग से निकाल दें कि आपके विवाह की वजह से कुछ खराब हुआ है। ये एक महज संयोग है, एक प्रकार का।
जी
आप देखो, इस बात को तो आप इमीडिएटली समझ लें कि कोई व्यक्ति विशेष कभी भी किसी भी चीज के लिए जिम्मेदार नहीं होता। एक्चुअली आप उल्टा समझ रहे हैं। आपको लग रहा है कि विवाह के पश्चात सब खराब हो गया और मुझे लग रहा है कि विवाह के बाद थोड़ा ठीक हो गया, वरना शायद इससे भी ज्यादा खराब होता। तो सबसे पहला आवश्यक यह है कि आप उस लड़की का भी थोड़ा सम्मान करें जिसे आप ब्याह के लाए हैं।
जी सर।
हो सकता है कि आज ये बात आपको मेरी थोड़ी कम ठीक लगे।
नहीं सर, आप जो बोलेंगे वो आदेश रहेगा।
बहुत मेहरबानी आपकी। अगर इस बात को आप समझेंगे तो विश्वास मानिएगा कि विद इन अ वीक आपको चेंजेस तो लगेंगे।
ठीक
सबसे पहले उनकी इज्जत करें, उनका सम्मान करें और परिवार में थोड़ा खुशहाल माहौल बनाने की कोशिश करें। जहां सुमति वहां संपत्ति नाना, जहां कुमति वहां विपत्ति निधाना। जहां सुमति होती है ना, वहां बहुत सारी संपत्ति होती है।
जी
जहां कुमति होती है वहां आपत्ति और विपत्ति बढ़ती है। तो अपने परिवार में थोड़ी सुमति बनाने की कोशिश करें। आज आपके पास थोड़े चंद पैसे कम हैं, कल ज्यादा होंगे, लेकिन संबंधों को थोड़ा सा महत्व देने की कोशिश करें। आप में प्रेम बढ़ना चाहिए। भगवान शिव की आराधना करें, माता पार्वती के साथ में नमक का पोछा लगवाएं, पति पत्नी दोनों मिलकर के प्रदोष का व्रत करें और भगवान शिव की पूजा करें प्रदोष के दिन विधि पूर्वक। जितना भी लेट हो जाए दोनों साथ में ही भोजन करें और प्रयास करें कि घर को थोड़ा साफ सुथरा और सुंदर बनाने की कोशिश करें। सुंदरता पैसों से नहीं, दोनों मिलके भी सुंदर बना सकते हैं, ठीक है। और बिना भगवान शिव को जल चढ़ाए पानी नहीं पिए। ये कुछ चीजें चेंज कर लीजिए। मिर्च, खटाई, मतलब खट्टी चीजें, तीखी चीजें और बहुत भुनी हुई तली चीजें और बाहर की चीजें खाना बंद कर दीजिए जब तक आपका सब कुछ ठीक नहीं हो जाता।
जी सर। खटाई। ठीक।
बुध और चंद्रमा खराब होता है जब इस तरह की चीजें हम बाहर की खाते हैं।
जी सर।
तो ये जैसे ही आप ये अपने नियम कानून थोड़े चेंज करेंगे, सुबह जल्दी उठे, विश्वास मानिए कि जितनी बातें बताई हैं ये सब आप नोट कर लीजिए और बड़े विद्वत आनंद के साथ, विश्वास और श्रद्धा के साथ इसको करिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत लाभ होगा ही होगा।
जी sir.
Thank you, thank you so much for calling Sanjay ji.
Thank you ma'am, thank you, thank you very so much, thank you ma'am. मैं ज़िंदगी भर आभारी रहूँगा आप लोगों का।
अब आप पहुंच गए आचार्य जी के पास तक, तो अब आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए।
हाँ जी। Okay ma'am, thank you ma'am, thank you.
दोस्तों, अगर आप भी इसी तरह अपने मन की, अपनी दिल की बातें, अपनी समस्याएं आचार्य जी तक पहुंचाना चाहते हैं तो एक बहुत ही आसान सा रास्ता है, बस फ़ोन उठाना है और इन नंबर्स पे कॉल करना है जो आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, ताकि आप समय रहते अपनी ज़िंदगी को सुधार पाएँ, स्टेबलाइज कर पाएँ। आचार्य जी, अभी जब हम मतभेदों की बात कर रहे थे तो हमने रिश्तों में ये भी देखा है कि दो लोग के मन में जो फीलिंग्स हैं एक दूसरे के लिए वो अलग-अलग सी हो जाती हैं।
जी। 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 बड़ा अनुजा, अगर रियलिस्टिक देखो तो अभी हमने जिससे बात किया वो सेम सेम प्रोसेस है कि हम हम खुद को नहीं देख करके हम ये देख रहे हैं कि इनकी वजह से ऐसा हो गया, और ये बहुत बड़ा परसेंटेज है।
जी। जी। हाँ। इनकी वजह से ऐसा। राइट।
ये इतना बड़ा परसेंटेज है, बल्कि अगर आप रियलिस्टिक देखने जाओगे तो 99.9% लोग ऐसे हैं।
बिल्कुल।
कोई पत्नी को, कोई भाई को, कोई बच्चे को, कोई किसी और को, कोई दोस्त को, कोई परिस्थितियों को, कोई अपने बाप को, कोई अपनी माँ को ब्लेम किए जा रहा है।
ब्लेम करते हैं कि शादी हुई जब से ऐसा हो गया।
तो ये गलती इनकी नहीं है, ये शायद परंपरागत मुझे मिला है, ये हमारी आदत बन चुकी है, ये हमारा नेचर और स्वभाव बन चुका है कि हम दूसरों पर डालते हैं कि साहब इनकी वजह से ये हो गया, वरना तो ये होने वाला था।
<laughs> जी। आदत बन चुकी। बिल्कुल सही बात। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
यद्यपि अगर हम इससे थोड़ा मुक्त हो जाए, ये ये ऐसी बीमारी है जिसका अभी तक इलाज नहीं बना।
हाँ।
ये एक ऐसा विकार है जिसका समाधान नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको स्वयं करना है ना ये ये कोई दूसरा नहीं कर सकता।
कोई और नहीं कर सकता।
तो ये तभी आप कर सकते हैं जब आप किसी की बात मान सकें। तो हो सकता है कि अगर जिस प्रकार से आज इनको मिला है एक अवसर बात करने का, अपनी अपनी समस्या इन्होंने साझा किया हम लोगों के साथ में, अगर इस बात को ये मान पाएंगे तो ये मतभेद समाप्त होते ही इनके जीवन की सारी चीजें समाप्त हो जाएंगी।
राइट। मतभेद समाप्त। बिल्कुल सही बात है। और वो क्योंकि एक एक इंसान उनको ऐसा मिलना चाहिए, एक जो कहते हैं ना उनको एक फिलोसोफर, एक गाइड मिलना चाहिए जिसको वो आंख बंद करके बोले हाँ भाई हम आप पे विश्वास करते हैं, नहीं तो ऐसे लोगों को मार्गदर्शन देना बहुत मुश्किल हो जाता है।
जी यस, ये वो वाली बात है, ये मन ढूंढ के तुमको पाता नहीं, तुम हो कि उसी मन में बैठे।
बैठे हो,
हम समस्या का समाधान दुनिया भर में ढूंढ रहे हैं और उसका समाधान हमारे पास खुद के पास है, अंदर ही। क्या मतभेद समाप्त करें, सुख अपने आप आएगा।
सुख अपने आप आएगा।
यस।
इसीलिए आचार्य जी मैं आपसे यही पूछना वा-, पूछने वाली थी कि जब ऐसा रिश्ता हो जाता है, दोनों की फीलिंग्स एक दूसरे की अलग, अलग हो जाती है और दोनों में से सिर्फ एक ही ऐसा है जो रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहता है, तो बहुत अजीब सी सिचुएशन हो जाती है।
हम्म हम्म जी,
तो इसमें स्टार्स या एस्ट्रोलॉजी हमको कैसे राह दिखाते हैं?
बढ़िया सवाल। एक्चुअली ये जो प्रेम है ना, ये पूजा है, ये एक अर्चना है, ये एक आराधना है, ये इबादत है सच पूछो तो। और पुजारी कभी भी द्विपक्षीय कार्य नहीं करता। कभी आपने देखा है कि कोई पुजारी आरती कर रहा हो और भगवान सामने से बोले बस थोड़ी देर रुक जाओ, तुम्हारा हाथ दर्द कर रहा होगा? ये वन वे ट्रैफिक है। कोई एक ही चाहता है कि चीजें ठीक हो, पर चाहत में छेद नहीं होना चाहिए, चाहत में संदेह नहीं होना चाहिए। भ्रम में मत रहिए, संदेह मत करिए, किसी भी प्रकार का अंदर अपने ग्लानि मत रखिए, होगा या नहीं होगा। जब आपके प्रश्न में ग्लानि है, आपके प्रश्न में संदेह है, तो उत्तर ऑटोमेटिकली संदेहात्मक होगा।
संदेहजनक हो जाएगा।
एक ही कोई चाहेगा, एक को ही चाहना पड़ेगा पहले। शुरुआत कहीं एक से ही होती है, एक साथ दो चीजें एक जैसी नहीं हो पाती। तो साहब ये प्राथमिकता है, एक को ही चाहना पड़ेगा, पर चाहत पूजा से कम नहीं होनी चाहिए।
जी, पूजा से कम नहीं होनी चाहिए, तो खुद ब खुद वो चीज़ आपके हित में बदल ही जाएगी।
हाँ जी, यस, क्योंकि एक प्रेमी एक पुजारी दोनों बराबर होते हैं। मैं अगर मांगू तुझे हरगिज न देना कुछ मुझे, वो आदान प्रदान होता है ना, इन्होंने ये नहीं दिया इसलिए प्यार खत्म हो गया। मैं अगर मांगू तुझे हरगिज न देना कुछ मुझे, वरना आशिक नहीं मजदूर कहलाऊंगा मैं। फिर आस्की कहाँ रही, फिर तो मजदूरी हो गई ना भाई, आपने कुछ काम कराया और उसके पैसे दे दिए।
क्या बात है, रिटर्न में कुछ मिल गया।
आदान प्रदान तो व्यापार है ना।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी,
आचार्य जी, मैं यही उम्मीद करती हूँ कि हमारे व्यूअर्स और कॉलर्स आपकी इन गहरी बातों को समझ पाएँ और अपनी ज़िंदगी में लागू कर पाएँ। और इसी बात पे हमारे अगले कॉलर हैं जो वेट कर रहे हैं आपसे बात करने के लिए, उनसे बात की जाए।
एकदम स्वागत है जी, बिल्कुल स्वागत है।
Hello, welcome to love with astrology.
hello.
आपका नाम?
अ, मैं ऋतु बोल रही हूँ कानपुर से।
ऋतु जी, बात करें आचार्य जी से।
नमस्कार,
नमस्ते <laughs> नमस्ते आचार्य जी, मैं ऋतु बोल रही हूँ कानपुर से।
कैसी हैं आप? जी बताइए।
आ, सर मैं आपको thank you बोलना चाहती थी। <laughs> दो साल पहले सर आपसे आपकी सर हेल्प से मेरी बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हुई थी। इसी चैनल के थ्रू आपका नंबर मिला था मुझे।
हो वाह, बहुत बढ़िया। आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद कि आपने इस बात को साझा किया, यहाँ तक पहुंचाया, ताकि बहुत सारे लोग, आपको एक बात पता है कि ये धन्यवाद बहुत बड़ा काम करता है। ये ये जो आपकी सहानुभूति होती है अपने प्रति नहीं, दूसरों के प्रति। काम हो जाने के बाद तो वो स्वार्थी होते हैं जो चुपचाप बैठ जाते हैं।
नहीं सर मेरा <laughs> इतना बड़ा काम मतलब मेरी लाइफ से इतनी इम्पोर्टेंट चीज़ मेरी जो आपके थ्रू आपके उपायों से मुझे मिली।
जी, बहुत धन्यवाद आपको, क्योंकि आप सब सैनिक हैं इस पूरे के पूरे मुहिम की। आप सब लड़ रहे हैं, अपना काम होने के बाद दूसरों तक ये बात पहुंचा देना, ये अपने आप में बड़ा काम है। बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir
बहुत बहुत धन्यवाद रितु जी कॉल करने के लिए and congratulations for your happiness.
ji. Thank you thank you.
Thank you. Acharya ji, ये जो इनकी आवाज़ में एक एनर्जी थी, एक सेटिस्फैक्शन की जो साउंड थी ना कि आचार्य जी आपके कारण मेरी बहुत बहुत मेजर प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, तो हम चाहेंगे आप आप बताएं कि एग्जैक्टली क्या, what was it all about.
जी Anuja, क्या है ना, ये एक जब आप दुख से सुख की तरफ बढ़ते हैं ना, है बहुत बहुत बारीक सा अंतर, लेकिन ये अंतर इतना सुखानुभूति देता है, इतना कुछ प्रदान करता है आपको कि उसके लिए शब्द शायद कम पड़ जाते हैं।
जी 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 जी
और दूसरी एक और बात, प्रॉब्लम चाहे ऐसी हो जिसे हम शेयर कर सकते हैं और चाहे बिना शेयर करने वाली।
जी
ये लड़की जब आई थी ना, तो जितना अभी इनकी ऊर्जा सकारात्मक वाली है, ऊर्जा सेम थी, बस वो नकारात्मक थी।
हम्म नकारात्मक हाँ।
हो तो जाएगा ना, एकदम सही वाला होता है ना, मतलब बहुत सारे प्रश्न, इतने सारे प्रश्न, इतने सारे क्वेश्चन, और कुछ दिनों के बाद वो बोली आपको क्वेश्चन बुरे तो नहीं बेटा, उस प्रकार से ही वो क्वेश्चन लग रहे थे जैसे जब डॉक्टर ऑपरेशन करता है ना आपको दर्द देने, देने के लिए, पर वो दर्द आपको शायद उस पीड़ा से, मुसीबत से मुक्त करने के लिए होता है।
हाँ, बहुत क्वेश्चंस बाहर निकालता है। जी।
तो ये जब thank you सुनता हूं, इस प्रकार की जब चीजें आती हैं तो लगता है हाँ ये है काम करने का फल।
जी,
वो जो एक किसान खेती करता है ना, बहुत मेहनत करता है, बड़ा परिश्रम करता है, फिर जब उसकी फसल होती है, उस फसल को देख के जो उसे सुखानुभूति होती है, वो thank you दिखाता है।
और फिर बाद में रिजल्ट, क्या बात है। और वो दिख रहा था, वो I am sure हमारे सारे व्यूअर्स को और जो भी ये शो देख रहे होंगे उनको दिख रहा होगा कहीं ना कहीं दूसरे का thank you उनको मोटिवेट करता है।
ji जी, मतलब तो बहुत कम टाइम में ठीक हुआ इनका। और दूसरा मतलब इस प्रकार की व्यवस्था थी कि जब आप बहुत जगह ठगे जाए ना, जब बहुत जगह आपको धोखा मिले, तो आपको ये महसूस कर पाना या इस बात को मान पाना कि ये सच होगा, थोड़ा मुश्किल होता है।
अच्छा जी, धोखा मिले थोड़ा मुश्किल होता है और ये सवाल आने जायज़ सी बात है, लेकिन एक यही बात है आचार्य जी कि एक एक thank you call बहुत लोगों के मन में प्रेरणा, मोटिवेशन और कॉन्फिडेंस ला देता है and it's all because of you.
जी, जायज बात है। हम्म,
Acharya ji, आपके इस वैल्यूएबल टाइम के लिए, वैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन के लिए और जिस खूबसूरती से आप हमारे कॉलर्स को एड्रेस करते हैं, हमारे व्यूअर्स को बहुत ही साधारण सिंपल तरीके से जो समाधान के रूप बताते हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
Friends, it's time to say goodbye now. हम फिर मिलेंगे love with astrology के अगले एपिसोड में, जहां एक बार फिर से बात होगी आपके करियर लाइफ, आपकी love life के कई पहलुओं के बारे में। हमसे जुड़े रहिए और देखते रहिए love with astrology. नमस्कार।